इस वीडियो में कंप्लीट न्यू प्रोसेस पूरा जानेंगे कैसे आप लोग verification के लिए अप्लाई करना चाहते हो, Certified Copy या Inspection के लिए पूरा डिटेल में जान लेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है। इस वीडियो को देख लोगे तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और verification का रिजल्ट कब तक डिक्लेयर हो सकता है, और साथ में ये भी बताएंगे Certified Copy कितने दिन में आपके पास आएगा, कैसे क्या आएगा, पूरा डिटेल में सारा इन्फॉर्मेशन शेयर कर देंगे। स्टूडेंट्स चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखो बिना सब्सक्राइब किए हुए देख रहे हो ना, ये अच्छा बात नहीं है, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। verification के लिए अप्लाई करना चाहो, Certified Copy या Inspection के लिए अप्लाई करना चाहो, इस सब के लिए विंडो को ओपन कर दिया गया 12 जुलाई 2007 से। और आखिरी डेट क्या रहेगा verification में अप्लाई करने का, 10 अगस्त 2024। Certified Copy Inspection में अप्लाई करने का विंडो ओपन हो गया और आखिरी डेट रहेगा 9 अगस्त 2024। देखो अगर आपको जानना है verification में अप्लाई करना चाहिए Certified Copy या Inspection के लिए या RTI के थ्रू Certified Copy के लिए अप्लाई करना चाहिए, इस टॉपिक पे मैंने एक डिटेल वीडियो बना दिया, उस वीडियो को पहले देख लीजिए, डाउट क्लियर हो जाएगा, उसके बाद अप्लाई करना आइएगा इस वीडियो को देखिए। और जिन बच्चों को RTI के थ्रू Certified Copy के लिए अप्लाई करना, मैंने वीडियो बना रखा, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखो सिंपल एंड शॉर्ट वे में बता देते हैं, अगर आप verification के लिए अप्लाई करते हो, ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, उसके अंदर क्या चीज़ इंक्लूडेड होता है, आपका ऐसा आंसर जो कि चेक नहीं हुआ होगा या टोटलिंग एरर हो सकता है, फ्रंट पेज पे हो सकता है, बैक में, जहाँ पे किसी भी टाइप का टोटलिंग एरर हो वो चीज़ देखा जाता है, बस इतना चीज़ देखा जाता है। Certified Copy Inspection में क्या होता है, Certified Copy के अंदर में verification इंक्लूडेड होता है, साथ में Certified Copy आपके मेल पे आता है और कुछ नहीं। Inspection में क्या होता है, Inspection में verification इंक्लूडेड होता है, साथ में यहाँ पे Certified Copy आपके मेल पे आता नहीं है, आपको Certified Copy देखने को मिलता है। यानी कि जैसे ही आप Inspection के लिए अप्लाई कर दोगे, मेल पे एड्रेस आ जाएगा, कौन से डेट को जाना है वहाँ पे बुलाया जाएगा, आपको अपना कॉपी देखने को मिलेगा, साथ में वहाँ पे जमा कर देना होता है बाद। देखो अगर आप verification के लिए अप्लाई करते हो तो आपका मार्क्स बढ़ा नहीं बढ़ा पूरा डिटेल में मेल आ जाएगा। इसका रिजल्ट आप जितना जल्दी अप्लाई कर दोगे उतना अच्छा रहेगा, 20 से 30 दिन के अंदर में आपके मेल पे आ जाएगा। Certified Copy या Inspection के लिए अप्लाई करोगे तो Certified Copy भी 20 से 30 दिन के अंदर में आपके मेल पे ही आएगा। और Inspection के लिए अप्लाई करोगे किस दिन बुलाया जाएगा वो डिटेल इन्फॉर्मेशन मेल पे आ जाएगा। अब बात कर लेते हैं कैसे अप्लाई करना। अप्लाई करने के लिए एसएसपी पोर्टल पे आपको लॉगिन करना है। जैसे ही आप लोग एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करते हो, ध्यान से सिर्फ बातें को सुनते रहिएगा और पूरा वीडियो को देख लीजिएगा, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। जैसे ही एसएसपी पोर्टल पे आओगे, नीचे में verification, Certified Copy, Inspection ये सब चीज़ लिखा शो करेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही उस पर क्लिक करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो कर जाएगा। एक और चीज़ अच्छे से सुन लीजिए, अगर आपको एक पेपर के लिए अप्लाई करना है verification के लिए तो एक पेपर, अगर आपको सारे पेपर के लिए अप्लाई करना है तो सारे पेपर को एक ही साथ अप्लाई करना होगा। ये नहीं कि आज के दिन में हम एक पेपर के लिए अप्लाई कर देते हैं, कल सो करके उठते हैं मेरा मन करता है दूसरा पेपर के लिए, ये ऑप्शन खत्म हो जाएगा जैसे ही आप लोग एक बार अप्लाई कर देते हो। सेम रूल है Certified Copy Inspection के लिए।
यानी कि हमें एक साथ ही अप्लाई करना होगा। अगर मेरा मन है कि सारे पेपर के लिए अप्लाई करना है तो सारे पेपर के लिए verification के लिए अप्लाई कर दो, सारे पेपर के लिए Certified Copy तो सारे पेपर के लिए। हाँ, आप एक बार verification के लिए अप्लाई कर देते हो एक ही पेपर के लिए, वो ऑप्शन verification का बंद हो जाएगा। लेकिन बाद में आपको ऐसा लगता है कि Certified Copy के लिए अप्लाई करें तो वो कर सकते हो। लेकिन अगर आप Certified Copy के लिए अप्लाई कर देते हो, उसके अंदर में verification इंक्लूडेड होता है, तो मुझे नहीं लगता है। बाकी आपका मन कि आपको verification के लिए अप्लाई करना है, Inspection के लिए या Certified Copy के लिए, जिसके लिए अप्लाई करना है उसको यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो मान लेते हैं आपको verification के लिए अप्लाई करना है, verification को सेलेक्ट करना है और ये गाइडलाइन शो करेगा, आप I D पे टिक कर दीजिएगा। वैसे पर पेपर verification के लिए अप्लाई करोगे तो हंड्रेड रुपया, और अगर Certified Copy और Inspection के लिए अप्लाई करोगे तो उसको सेलेक्ट करना है। मेरे हिसाब से Certified Copy और Inspection के लिए अप्लाई करोगे तो पर पेपर फाइव हंड्रेड रुपये। तो आपको जिसके लिए भी अप्लाई करना है यहाँ से सेलेक्ट करना है, ओके पे क्लिक कर देना। मैं सबसे पहले verification के लिए अप्लाई करके बता देता हूँ। तो verification पे क्लिक करना है, इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। आपको जिस भी पेपर के लिए अप्लाई करना है उस पेपर को यहाँ से सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो जितने पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हो ग्रुप वन में उतने पेपर के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो एक ही साथ आपको पहले ही डिसीजन ले लेना है कितने पेपर के लिए अप्लाई करना है, उस सारे पेपर पे यहाँ से टिक कर देना। इसके बाद बैंक अकाउंट का इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लिखना है। जरूरी नहीं आपका अपना हो, पापा मम्मी रिलेटिव किसी का भी हो, तो यहाँ पे अकाउंट होल्डर यहाँ पे डिटेल फिल कर सकते हो। जिसके नाम पे होगा अकाउंट्स तो अकाउंट्स होल्डर नेम यहाँ पे लिख दोगे। Bank name H D F C, I C I C I किसका है, एक्सिस बैंक, वो लिख दोगे। फिर बैंक का एड्रेस क्या है वो वहाँ पे लिखोगे। बैंक सिटी, कौन से सिटी में बैंक है, अकाउंट नंबर क्या है, re enter account number, accounts types क्या है, यानी कि सेविंग है, करेंट है, ये लिखोगे। I F C code लिखोगे, ये सारा इन्फॉर्मेशन फिल करोगे। इसके बाद I agree पे क्लिक करना है। जैसे ही I agree पे क्लिक करते हो इसके बाद स्क्रॉल डाउन नीचे आना है, फिर से I agree पे क्लिक करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना, ओके पे क्लिक करना है। इसके बाद पेमेंट पेज आ जाएगा। यहाँ से बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा। मैं क्यूआर कोड से पेमेंट कर देता हूँ। जैसे ही पेमेंट करोगे सक्सेसफुल हो जाएगा। इसके बाद आराम से वेट करना है, 20 से 30 दिन के अंदर में verification का रिजल्ट आपके मेल पे आ जाएगा। लिख करके आएगा कि आपका मार्क्स बढ़ा नहीं बढ़ा, ये सारा इन्फॉर्मेशन आ जाएगा। और दोबारा से एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करना है, ठीक है। एग्जाम फंक्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। verification Certified Copy यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। उससे ऊपर में क्या ऑप्शन है, सबमिट एंड पेंडिंग फॉर्म, यहाँ पे आ जाएगा verification के नाम से आपने अप्लाई किया, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखोगे पेमेंट स्टेटस अगर सक्सेसफुल है, यहाँ पे एस शो कर रहा है, अच्छी बात है। अगर फेल्ड हो गया, पेंडिंग में चला गया और आपका पैसा डिडक्ट हो गया, वो पैसा सात दिन के अंदर में रिफंड हो जाएगा। यहाँ पे एक्शन और आई बटन पे क्लिक करोगे तो आपको verification में अप्लाई करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर पहली बार में अगर अप्लाई नहीं होता है, पेमेंट फेल्ड हो जाता है, तो आई होप कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। लेकिन जो बच्चे को Certified Copy Inspection के लिए अप्लाई करना है, तो अब जब दोबारा से apply for verification certified copy inspection पे अप्लाई टाइप पे क्लिक करो, देखो एक बार verification के लिए अप्लाई कर रहे हो, उसके बाद ऑप्शन गायब हो गया। अब सिर्फ और सिर्फ अप्लाई कर सकते हो Certified Copy या Inspection के लिए। यही तरीका है। मान लेते हैं Certified Copy के लिए अप्लाई करना है, सेम प्रोसेस है। यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना, जिस भी पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हो अप्लाई कीजिए। यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट डिटेल फिल कर दीजिए, ठीक है। I agree पे क्लिक कीजिए, पेमेंट कर दीजिए। कैसे मैंने बता दिया कैसे पेमेंट स्टेटस को चेक करना। और हाँ, Certified Copy के लिए अप्लाई करते हो तो 30 दिन के अंदर में मेल पे Certified Copy आ जाएगा। और जिन बच्चों को Inspection के लिए अप्लाई करना है, यहाँ से ऑप्शन आएगा, Inspection पे क्लिक करना है, Inspection का आगे का प्रोसेस करना है। सेम प्रोसेस है, बस यहाँ से टाइप को सेलेक्ट करते हुए प्रोसेस बिल्कुल सेम है, आराम से आप लोग अप्लाई कर सकते। अगर आपका फॉर्म पेंडिंग में चला जाता है तो सबमिट एंड पेंडिंग फॉर्म पे क्लिक करके आप लोग चेक कर सकते हो। और बाकी अगर कुछ दिक्कत है, कोई एडिशनल डाउट है, मुझसे बातें करना चाहते हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो Chartered Studies के इंस्टाग्राम। बाकी मैंने बता दिया कैसे क्या अप्लाई करना, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। कोई एडिशनल डाउट है, कमेंट बॉक्स ओपन है, वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हो। जो बच्चे RTI के थ्रू Certified Copy मंगवाना चाहते हो, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मात्र दस रुपये में सारा पेपर मेल पे आ जाएगा। जैसे इसका ये मेल पे आता है उसी तरीके से RTI के थ्रू भी अप्लाई करोगे तो मेल पे ही आएगा। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, मुझसे बातें करना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे मैसेज कीजिएगा, मैं सारे बच्चों का रिप्लाई करता हूँ Chartered Studies के इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम पे सर्च कर लेना है Chartered Studies, साथ में Chartered Studies का टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करना है। टेलीग्राम पे सर्च करना है Chartered Studies, या इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।